कैनेडा दिया आपानू बहुत सारीया如何 do refusal देखानू द्रहें पिछले 18-10 डिन दे आपाएं गलघ करिए ते ज़े आपा हून आज्वे करेंट सेनेरियो ते आपानू बहुत सारे एजेंट बहुत सारे adequate consultant ते बहुत सारीयां companies दखा रहेंगी बहुत सारीया पींपिन आईई तो दोस्तों आज दी इस वीडियो दे आपनों इस गाल ते ही डिसकस कराँ कि यह तुसी कंदर दा वीजा डापलाई करना है ताथ नो आड़ी केड़ी परफाइल होनी चहीँदि है SDS ते non SDS category दे जड़े बच्चे ने ओना दा success ratio की है इस time ते जड़े Montreal दे 10 policy जो की already bans या suspension list दे विच सिगे की जड़िया ये PPR आई याने ओना colleges दे students निया भी आई याने या फिर एह सिर्फ और सिर्फ बाकी दे जड़े province ने ओना दिया PPR ने सो इस विडियो दे विच आपड़ डिटेयल दे विच गल करागे वहादी छोटी जी मैं विडियो बना आया है कोई ज़ादा आपा सिर्फ और सिर्फ पॉइंट तू पॉइंट इस विडियो च गल करागे एंड तक जरूर देख्यो तो दोस्तो सब्तो पहला उना सारे स्टूदेंट्स नूँ कंग्राजूलेशनस जिनना दिया की PPR ये पहला जिना दे वीजा रफ्यूज होे ने होगो ते गल कर लेने है जिनना दे वीजा रफ्यूज होए नमी पर फाइल ला थी, कॉले चेंज कर लिया, तो अपना कोर्स चेंज कर लिया, बट SOP दे विच किते भी मैंशन नी किता, किनो था चेंज ओफ कोर्स क्यूं है, या फिर ओना था इंटरस्ट पहला, जे किसे होर कोर्स दे विसीगा, ता ओना ने हुन क्यूं चेंज किता है, ओना सारे नूँ रफ्यूजल दा सामना करना पया, या फिर ओहो स्टुएंट सी, जेडे की एजेंट स्कोल गए, विदाउट आयल से सुनके, कि बिना आयल से कैंड़ा दा वीजा ले लो, या दो चो साठे पांज, या फिर जेन दी परसेंटेज बहुत काट सी, एक एवी चले सी की पैंती परसेंट आले, चारी परसेंट आले कैंड़ा दा वीजा लेलो, सारे पैसे वीजेतों बाद, तिन लख देके कैंड़ा चल जो, पंच लख देके कैंड़ा चल जो, एज निया रफ्यूजल सेगिया, एज सारिया रफ्यूजल ओधान या पर फाइल दिया स वी सेम रखो जुरूरत है सिर्फ और सिर्फ एस ओपी देवीचे कुछ चेंज करने अपनी पर पिपेस्ट नहीं करनी इंटरनेट तो आपका कॉपी कर लेने है तो अपने जड़ी अपनी एस ओपी ओदे पेस्ट कर देने अपनी सारे कोछी बहुत सारे एजेंट अद्दा कर तो तो आटा वीजरा लगान दे चांसिस तो आडे जाद आने तो आटा इक साल दा गैप है, दो साल दा गैप है, वदे वीच्छ तुससे की किता या ज़े दुसे ओधे विच कुछ भी नहीं किता, ता ओचीज भी explain करनी ज़रूरी है, ओधी description देनी ज़रूरी है, कि मेरा है दो साल दा gap क्यों सी, चाहे ओग कॉविड करके ही क्यों नहीं होए, अगे अग्यान गिया, जड़े स्टुडेंट्स ने 6 इच बैंड सी ते ओधे पैंड सी, चाहे ओगना ने पबिक कॉविड कॉलेज चुनिया या फिर ओधे अप्लाई किता, जड़ा प्राइवेट कॉलेज ने पाथ वे प्रोग्राम ने लिता, ओणा दा दो साल दा प्रोग याने ओहो पब्लिक कॉलेजिस दी ही आई याने ते जिना दे शिक्स इच बैंड सी ओ सारे सुडेंट्स नूँ वीजा मिले आए चाहे ओ रिसेंट पास आउट सी दो साल दा गैप सी तिन साल दा गैप सी या चार साल दा गैप सी ओना दे एजेंट्स ने उना दिया यासी 14 तरीक नूँ ते एक बाई तरीक नूँ जड़ा वैबिनार हो यासी ओदे विचे एक क्लियर ली जड़े अथार्टी सी ओना ने कलिक क्लियर करती कि एसो बीदा एक्चुल जो थोड़े वीजा चे बड़ना रोल है क्योंकि हाई कमिशन इस चीज नूँ बहुत लानने के अड़ा दे विचे बड़नतों बात आट वापस इंडिया चाके की पलानने एची जहां वाक्ती इंपॉर्टेंस रख दियाने ते दोस्तों हून आपा गाल करते हैं मॉंट्रियल वाले सुडेंट्स दी मॉंट्रियल ले सुडेंस दा स्वाल सी की साथने जड़े वीजास ने कदों आणगे यहां फिर आपाँ दस कॉलेजिस दी गाल करतें जिना दे सी एक्यू सस्पेंड होई सी ते बाद वीचे रजूम होगे सी ओना दे इस रेजल्ट हले भी पैंडिंग ने बट इथे कैंडा इन इंडिया ने एक ट्वेट करके एक अल बिल्कुली क करती कि जेड़े स्टूडेंट्स दा मॉन्ट्रियल दे विच वीजा अपलाई है ओना नों असी कॉंटक्ट किता ते ओना तो कुछ डॉकमेंट्स दी दिमांड किती जो कि अलड़ी उन्होंने पहला लाए होई सी वही डॉकमेंट अपडेटिट डॉकमेंट अमंगे जेड तो एक गाल बिल्कुल क्लियर होगी आज तो पहला कनेडियन हाई कमिशन ने या आई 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 सीसी ने कदी भी नहीं किया सी के सी मॉन्ट्रियल दे सूडेंट सार जल्ट कदो दमांगी बट एक बाई तरीक दे वेबिनार दे विच ते एक जड़ा हुने ट्विट आ तो उसी केंड़ा दा विजा सक्सेस्फुली लेना चाहि नियुक्त देखो वीजा लाण ते वीजा लेंग देविच बहुत फरक है तो अटी पर फाइल चाहिए दो चो सटे पंज तुसी विजा अप्लाई कर सकते हो बर जै तुसी सक्सेस्फुली विजा लेना है तो तो अनू SDS चे अपलाई करना चीद है या non SDS चे तो अड़े 6 इज बैंड दे या किसे भी 1 मुड़ी उल्चो सड़े 5 बैंड दे तुसी चाहे तो अड़े 2 सालधा गाप है तिन सालधा गाप है उस गैप उन्हों अपनी SOB च वधिया तरीके ना जस्टिफाइ करो वधिया किसे अध्नादी कंपनी को या किसे अधनादी एजंट को अपलाई करो जो जो जैनुली तो अड़ी प्रफाइल दे मेनत करे तो अनू पाड़ने पांच रहरे ने ता मेरी तो अनु सलाए कि तुसी अपने कंट्री चेंज कर लो केंड़ा बारे तुसी ना सचो क्योंकि क्नेडियन हाई कमिशन इस टाइम काफी स्ट्रिक्ट है सिर्फ वही प्रफाइल वीजा दे रही है जिना देकि वीजाज एलिजीबल ने उस या एदा दीब पर फाइल सी जो कि वीजा ली अलिजीबल सी बट फेर भी ओनानू रफ्यूजल दा समना करना प्या तुसी अपनी फाइल रिलाज करो अपनी एस ओपी जो थोड़े चेंजीज करो कि हांजी एक अल भी क्लियर करो कि साथा वीजा पहला रफ्यूज हो चुक अपनी पर फाइल बारे होर जानना चाहने होगी तो अटी पर फाइल कैंडाली अलिजीबल है या नहीं है तो अनू केडे इंटेक देविचे अपलाई करना चाहिदाए ता तुसी सानू निच्चे देते नंबर ते कॉल कर सकते हो या फिर साठे ओफिस देविचा के विज यच्चे